हाय, इस video में हम पढ़ेंगे ATTORNEY GENERAL OF INDIA। इसका जो जिक्र है वो है संविधान के आर्टिकल नंबर 76 के अंदर इसका जिक्र किया गया है। जो ATTORNEY GENERAL OF INDIA है ये हाईएस्ट लॉ ऑफिसर होता है, एक हाईएस्ट लॉ अधिकारी होता है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंदर। इनका जो अपॉइंटमेंट है और टर्मिनेशन है ये दोनों कौन करता है? प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया करता है। और इनकी जो भी कंडीशन ऑफ सर्विस है ये भी मेनली डिटरमाइन करता है, that is the president of India. इसके लिए इनके लिए क्वालिफिकेशन जो होनी चाहिए, जैसे जज of the supreme court, supreme court के जज के लिए जैसे क्वालिफिकेशन लगती है सेम टाइप की क्वालिफिकेशन इनके पास होनी चाहिए। और, और इनका सिलेक्शन कैसे होता है, सबसे पहली चीज़ तो सिटीजन ऑफ इंडिया होना चाहिए, या कम से कम जो हाई कोर्ट में 5 साल तक जज एज अ जज होने चाहिए, या अगर एडवोकेट है तो कम से कम 10 साल होने चाहिए हाई कोर्ट के अंदर। अगर ये भी नहीं है तो डिस्टिंग्विश्ड जूरिस्ट होने चाहिए, तब जाके राष्ट्रपति इनको अपॉइंटमेंट कर सकता है as a ATTORNEY GENERAL OF INDIA। देखिए, एक तो जज होने चाहिए 5 साल तक हाई कोर्ट के अंदर, अगर जज नहीं है, अगर एडवोकेट है तो 10 साल तक होने चाहिए, और जज और एडवोकेट दोनों नहीं है तो एक डिस्टिंग्विश्ड, एक फेमस जूरिस्ट होने चाहिए राष्ट्रपति के नज़र में, तब राष्ट्रपति इनको ATTORNEY GENERAL OF INDIA बना सकता है। और इनका जो रेजिग्नेशन है, या अगर ये खुद भी दे सकते रेजिग्नेशन, या अगर राष्ट्रपति चाहे तो इनको भी निकाल सकता है, क्योंकि ये जो इनका जो अपॉइंटमेंट होता है ये होता है as a on the pleasure of the president, president की खुशी के आधार पे इनका मेनली अपॉइंटमेंट होता है। जब तक प्रेसिडेंट चाहेंगे तब तक इनको सर्विस में रखेंगे, रखेंगे और, और चाहे तो निकाल भी सकते हैं। इनको जो प्रिविलेज मिलते हैं, जो भी प्रिविलेज और जो भी इम्यूनिटीज़ मिलते हैं वो जैसे मेंबर ऑफ द पार्लियामेंट को मिलते हैं, सेम इनके लिए भी प्रिविलेज और इम्यूनिटीज़ का प्रोविज़न किया गया है। इनको ये अधिकार है कि पार्लियामेंट की जो भी प्रोसीडिंग होती है उसमें ये पार्टिसिपेट कर सकते हैं, बशर्ते ये उनके पास राइट टू वोट नहीं है, वोटिंग नहीं कर सकते। बाकी जितने भी पार्लियामेंट के अंदर प्रोसीडिंग होती है उसमें ये पार्टिसिपेट भी कर सकते हैं और बोल भी सकते हैं, अपनी राय दे सकते हैं, बस किसी भी बिल के ऊपर वोटिंग नहीं करेंगे ये। सेम वे जो भी देश के अंदर कोर्ट होंगे, चाहे वो हाई कोर्ट हो, सुप्रीम कोर्ट हो या कोई भी कोर्ट हो, उसमें ये ऑडियंस बन के भी पार्टिसिपेट कर सकते हैं। इनके, इनके असिस्टेंट के लिए, मतलब ATTORNEY GENERAL OF INDIA को असिस्ट करने के लिए सोलिस-, सोलिसिटर जनरल होते हैं, और जो ATTORNEY GENERAL OF INDIA है इनको अभी 2 एडिशनल सोलिसिटर जनरल दिए गए हैं।
देन इनके फ़ंक्शन की बात करें तो ये मेनली क्या काम करते हैं? ये जो भी गवर्नमेंट, सेंट्रल गवर्नमेंट के जो भी लीगल मैटर्स होते हैं तो वो सभी को ये मतलब देखते मेनली एडवाइस करते सेंट्रल गवर्नमेंट को, और ये क्या करते एडवाइस करते। इनका जो भी एडवाइस है वो बाइंडिंग नहीं होता है सेंट्रल गवर्नमेंट के ऊपर। देन जो भी प्रेसिडेंट, राष्ट्रपति जो भी लीगल मैटर से रिलेटेड जो भी इनको कुछ भी अगर पूछते हैं, कोई भी राय मांगते हैं तो उनको अपनी राय देना होता है टाइम टू टाइम। जिस हिसाब से राष्ट्रपति जब भी राय मांगेंगे तो उनको लीगल मैटर से रिलेटेड जो भी राय मांगेंगे वो ATTORNEY GENERAL OF INDIA को देना होता है। अब देखते हैं हम कुछ इनके फंक्शंस। सबसे पहला फंक्शन ये है कि जो भी गवर्नमेंट का, जो भी सेंट्रल गवर्नमेंट के बिहाफ पे, मतलब जो भी कोर्ट के अंदर सेंट्रल गवर्नमेंट के ऊपर किसी भी टाइप का मैटर चल रहा होगा तो उस समय ये सेंट्रल गवर्नमेंट के बिहाफ से उस, चाहे वो हाई कोर्ट हो चाहे सुप्रीम कोर्ट हो, ओके, हाई, हाई कोर्ट हो या सुप्रीम कोर्ट हो, वहाँ पे ये इनके जो भी मैटर्स होते हैं उनको देखते हैं ATTORNEY GENERAL OF INDIA। और पार्लियामेंट में भी क्या करते, पार्लियामेंट के जो भी मैटर्स होंगे उनको भी देखते, गवर्नमेंट के भी मैटर देखते, पार्लियामेंट के भी मैटर देखते। पार्लियामेंट में दोनों आ गए, लोकसभा और राज्यसभा, तो दोनों के मैटर्स अगर किसी भी हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट में चल रहे तो उस समय भी ये मैटर देखते हैं। और दूसरी चीज़, जो प्रिसाइडिंग ऑफिसर्स होते हैं, ठीक है, लोकसभा में स्पीकर और राष्ट्रसभा, रा-, राज्यसभा में चेयरपर्सन, इनके भी मैटर जो है ये कौन देखता है? ATTORNEY GENERAL OF INDIA देखता है। देन अगर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को जो भी कोई भी मतलब ऐसे मैटर जिसके ऊपर उनकी राय चाहिए तो वो भी ये देते हैं। ये मेनली अपना जो भी एडवाइजरी ओपिनियन है, चाहे सुप्रीम कोर्ट से रिलेटेड हो, ओके, अगर राष्ट्रपति माँगता है तो उस केस में ATTORNEY GENERAL अपनी राय देते हैं लीगल मैटर्स के ऊपर। देन इनके पास राइट टू ऑडियंस है, किसी भी इंडिया के अंदर जो भी हाई कोर्ट है, सुप्रीम कोर्ट है, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट है, सेशन कोर्ट है, वो सभी में एज अ इनके पास अधिकार है कि वो एज अ ऑडियंस वहाँ पे पार्टिसिपेट कर सकते हैं। और जो भी सुप्रीम कोर्ट के जो भी प्रोसीडिंग रहेगी उसमें भी ये, ठीक है, पार्टिसिपेट कर सकते हैं। और दूसरी चीज़, जो भी जज होंगे, अ, जो भी एडवोकेट होंगे सुप्रीम कोर्ट के अंदर, तो उनमें सबसे सीनियर जब ये, जब ये प्रोसीडिंग में पार्टिसिपेट करेंगे ATTORNEY GENERAL OF INDIA, जब ATTORNEY GENERAL OF INDIA supreme court के, सुप्रीम कोर्ट के प्रोसीडिंग में जब पार्टिसिपेट करेंगे तो उसमें जो भी एडवोकेट होंगे सुप्रीम कोर्ट में, उनके ऊपर में इनका जो प्रेसिडेंट है, इनका जो प्रेसिडेंट है ये सबसे ऊपर रहेगा।
देन जो भी लीगल मैटर होगा, जो भी कॉन्स्टिट्यूशनल इंपॉर्टेंस रिलेटेड जो भी मैटर्स होगा, वो भी स्पीकर को ये बताते हैं, ठीक है। और प्रेसिडेंट और स्पीकर की स्पीकर को जो भी ये राय देते हैं वो बाइंडिंग नहीं रहती स्पीकर के ऊपर, मतलब स्पीकर को मानना जरूरी नहीं है। They all are the advisory nature, जो भी अपना राय देते हैं, ये ओपिनियन देते हैं, वो सभी एडवाइजरी नेचर होता है। और सबसे इम्पोर्टेंट, पार्लियामेंट के अंदर जो भी बिल पास होते, जो भी लॉ पास होते, ये चेक करते कि वो फंडामेंटल राइट्स को वायलेट ना करे। ये चेक करना mainly advocate general of India का काम है। देन सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये क्या है, एक प्रिंसिपल एडवाइज़र है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के लिए। जो भी लीगल मैटर, कॉन्स्टिट्यूशनल मैटर जो भी होते उन सभी मैटर्स को mainly advocate general of India देखता है। तो ये हमने मेन मेन इनके फंक्शन देखा। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, वो फंडामेंटल राइट्स वायलेट ना हो इसलिए पार्लियामेंट को एडवाइस करते हैं। देन जो भी लीगल मैटर्स होते, कॉन्स्टिट्यूशनल इंपॉर्टेंट मैटर होते, वो स्पीकर को बताते हैं। और इनके पास राइट टू ऑडियंस का अधिकार है, इसलिए वो किसी भी कोर्ट में एज ए ऑडियंस पार्टिसिपेट कर सकते हैं। देन सुप्रीम कोर्ट के अंदर एज अ मतलब जो भी एडवोकेट होंगे उनके ऊपर इनका प्रेसिडेंट बैठता है टॉप लेवल पे। देन अपने पॉइंट ऑफ व्यू देते प्रेसिडेंट को। देन जो भी गवर्नमेंट, पार्लियामेंट और प्रिसाइडिंग ऑफिसर्स के जो भी केसेस होते हैं वो खुद इनके मतलब उनके बिहाफ पे ये खुद लड़ते हैं। इस तरह से इनके मेन फंक्शन है। और ये हमने मेनली जाना किस तरह से इनका अपॉइंटमेंट होता है, क्या टर्म एंड कंडीशन होती है, कितना क्वालिफिकेशन होता है, ये सभी हमने इस वीडियो में जाना। Okay, so that's all for this video. Thank you, bye bye.